नमस्कार दोस्तों, Defence Show में आपका स्वागत है। तो दोस्तों बहुत ही बड़ा अपडेट आ रहा है। भारत ने रिसेंटली लॉन्च कर दी है एडवांस टेक्नोलॉजी वाली MBPV यानी कि मीडियम बुलेट प्रूफ व्हीकल। और हाँ, ये एक स्वदेशी तौर पर तैयार की गई व्हीकल है। तो दोस्तों भारत ने रिसेंटली कुछ डिफेंस आइटम्स के इंपोर्ट पर भी बैन लगा दिया है और अब भारत लगातार वर्ल्ड क्लास डिफेंस आइटम्स ना सिर्फ बना रहा है बल्कि एक्सपोर्ट भी कर रहा है। तो रिसेंटली यूनाइटेड नेशंस ने भारत से एक इन्फेंट्री व्हीकल भी खरीदी थी, तो इस वीडियो में हम उसी पर बात करेंगे। साथ ही एक और स्वदेशी कॉम्बैट व्हीकल के बारे में भी बताऊंगा जो कि यूएस और रशिया की कॉम्बैट व्हीकल से कहीं ज्यादा एडवांस्ड है। साथ ही हम बात करेंगे BEML की रिसेंटली लॉन्च करी गई MBPV के बारे में। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है। साथ ही लेटेस्ट डिफेंस अपडेट्स के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों रिसेंटली नेगेटिव लिस्ट और डिफेंस आइटम बैन के बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इंडिजीनियस आइटम्स को बढ़ावा मिले। तो इसी को लेकर दोस्तों डिफेंस मिनिस्टर श्री राजनाथ सिंह जी ने हाल ही में कई बड़े डिफेंस आइटम्स लॉन्च किए हैं जो कि भारत की स्वदेशी कंपनीज के द्वारा मेक इन इंडिया के तहत बनाए गए हैं। और इन्हीं प्रोडक्ट्स में शामिल है दोस्तों BEML कंपनी की एक मीडियम बुलेट प्रूफ व्हीकल और इसके मार्क टू वर्जन को लॉन्च किया गया है। दोस्तों इस मार्क टू वेरिएंट को नाम दिया गया है गौर MBPV। तो एक बहुत बड़ी गुड न्यूज यहां पर है। और ये इसी के साथ साथ दोस्तों BEML ने और भी कई व्हीकल्स लॉन्च किए हैं, लेकिन हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं गौर MBPV की। तो दोस्तों इस व्हीकल को इंडियन आर्मी की रिक्वायरमेंट्स को देखते हुए बनाया गया था और मेक इन इंडिया के तहत इसे बनाया गया है। दोस्तों इसमें भारी मात्रा में सेफ्टी फीचर्स ऐड किए गए हैं। तो बेसिकली ये व्हीकल एक मीडियम बुलेट प्रूफ व्हीकल है और इसमें अप टू 12 पर्सन यानी कि 12 आर्मी के जवान ट्रेवल कर सकते हैं। तो ये व्हीकल जवानों को bullet firing, hand grenade, mines और छोटे ब्लास्ट से बचाती है। दोस्तों ये एक four by four wheel R H drive heavy duty all weather off road mobility vehicle है और इसे स्पेशली मैनोवरेबिलिटी, ऑपरेबिलिटी और मेंटेनेबिलिटी को आसान करने के लिए, इजी करने के लिए बनाया गया है। दोस्तों व्हीकल्स की बात करें तो ब्लास्ट रेजिस्टेंट सीट लगी हुई है इसमें। वहीं ये व्हीकल इक्विप्ड है नाइट विजन कैमरा से। इंजन की बात कर लें तो दोस्तों इसका इंजन 250 किलोवाट की पावर जनरेट करता है और ये एक वाटर कूल्ड इंजन है। मैक्सिमम स्पीड की बात करें तो 80 किलोमीटर पर आवर्स की मैक्सिमम स्पीड ये अचीव कर लेती है। साथ ही हाई ग्राउंड क्लियरेंस इसमें दी गई है ताकि ये किसी भी टेरेन में आसानी से ट्रेवल कर सके। तकरीबन 1000 एम एम तक जमे हुए पानी में ये आसानी से ट्रेवल कर सकती है। प्रोटेक्शन की बात करें इसमें तो दोस्तों स्टैनेग लेवल 1 और 2 दोनों तरह के प्रोटेक्शन इसमें फीचर्ड हैं। साथ ही इस व्हीकल में हल यानी कि फ्लोर पे ब्लास्ट प्रोटेक्शन लगा हुआ है और फ्लोर इसका एक ब्लास्ट प्रूफ फ्लोर है। तो ये तो हो गई दोस्तों BEML GAUR की डिटेल्स। अब आपको उस व्हीकल के बारे में बता देता हूं जिसे यूनाइटेड नेशंस ने भारत से खरीदा है। तो इस व्हीकल का नाम है दोस्तों MPV या फिर स्ट्रेटन प्लस और इसे बनाया है भारत की एक भरोसेमंद कंपनी महिंद्रा डिफेंस ने। दोस्तों अगर आप UN के इस व्हीकल के खरीदने की पूरी डिटेल्स जानना चाहते हैं तो इसकी एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाई हुई है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको, आप जाके जरूर देखिए उस वीडियो को। इसके अलावा जो स्वदेशी कॉम्बैट व्हीकल यूएस और रशिया के व्हीकल्स पीछे छोड़ देती है वो है भारत के टाटा मोटर्स द्वारा बनाई गई TATA WHAP, और इसे इंडियन आर्मी भी रिसेंटली खरीदने का प्लान कर रही है। तो इस व्हीकल पर भी एक डिटेल वीडियो रिसेंटली मैंने चैनल पे बनाई हुई है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप जाके देख सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों BEML GAUR को लॉन्च कर दिया गया है। आप क्या सोचते हैं इस व्हीकल के बारे में और स्वदेशी व्हीकल्स के बारे में कमेंट्स करके जरूर बताएं। साथ ही लेटेस्ट डिफेंस अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। जय हिंद, वंदे मातरम।